पड़ो लिखो भाई पड़ो लिखो जी पड़ो लिखो जी पड़ो लिखो भाई मेरी बेना पड़ो लिखो जी आ आ इए का खागगा पड़ो लिखो जी पड़ लिख कर तुम सब साथी बन जाओ हुशियार पड़ लिख कर तुम सब साथी बन जाओ हुशियार आक्षड ग्यान की दीप जलालो कर जाए अंधियारा अक्षर ग्याने के दीप जला लो कट जाए अधियारा पडोली को भाई, मेरी बहना पडोली को जी आईए काखा गगा पडोली को जी मुझे तो परके बहुत फारजा हुए और देश के वाकी इस्षों पर क्या हो रहा आपको कैसा लग रहा देखिए आप खुद साक्षर हो चुकी है अब सबसे पहले आपको ये जरूर मैसूस हुआ होगा कि आपके अंदर एक नया आत्म विश्वास पैदा हुआ है और इस आत्म विश्वास से आपके परिवार में आपके समाज में जरूर प्रभाव पड़ा होगा दूसरा फाइदा ये है कि आपके बच्चों को आप स्कूल जरूर भेजती होंगी हमारा ये अनुभव है कि जो माबाप पड़ लिखे हैं वो जरूर अपने बच्चों को ना सिर्फ स्कूल भेजते हैं लेकिन स्कूल में रखते भी हैं और इस तरह हमारा ये जो साक्षता का बियान है वो स्कूलों के माधियम से भी आगे बढ़ता है तीसरी बात ये है महिलाओं का सबली कराण आज आप एक सिक्षित महिला है आपको अपने राइट्स के विशे में आपके हकों के विशे में बहुत ज्यादा जानकारी है आज आप एक अख़बार को पर सकते हैं आपके घर के बाहर क्या हो रहा है आपके शहर के बाहर क्या हो रहा है सारी चीजों की जानकारी आप ले सकती है चौथी बात बहुत ही मैं समझता हूँ मैंतरपूर्ण है वो ये है कि आपके मन में एक भावना जरूर जागेगी कि मैं अपने पैरों पे कैसे खड़ी हो सकती हूँ और ये जो इच्छा है कि मैं खुद कुछ करूँ कुछ करके दिखाऊँ अपने आप कुछ ऐसी चीज घर में बैठे हो बेशक ऐसी चीज कोई शुरू करूँ जिससे मुझे भी कोई आमदनी हो मैं भी अपने आप का जो अंदर छुपा हुआ जो अस्तित्व है उसको मैं पैचानू ये जो भावना हम जागवित करते हैं मैं समझता को ये एक बहुत बड़ी बात है आंधर प्रदेश का तिलंगाना इलाका और यहां के नवाब कुली कुतबशा का गोलकुंडा किला आप शायद जान ही गए होंगे कि हम किस इलाके की बात कर रहे हैं और अगर गोलकुंडा किला से आपको शहर के बीचों बीच खड़ी चार मिनार के पास ले जाएं तो आप खुदी के उठेंगे ये तो हाइदराबाद है जी हाँ हाँ हाइदराबाद इस बार साक्षरता को लेकर हम यहीं की बात करेंगी ना जाने इतिहास के कितने ही परिवर्तन निजामों के इस शहर ने देखे हैं और आजकल तो ऐसा ही कुछ अलग परिवर्तन यहां के निरक्षरों की जोपड़ पट्टी और पुरानी बस्तियों में देखने को मिल रहा है ये परिवर्तन है यहां हाइदराबाद में चलाए जा रहे साक्षरता कारिक्रम की देद साक्षरता कारिक्रम को नाम दिया अक्षर ज्योती वाकई जैसा नाम वैसा ही काम ना जाने कितने ही नवसाक्षरों के जीवन में इस ज्योती का प्रकाश पहल रहा है अगर आप इस प्रकाश को देखना और महसूस करना चाहते हैं तो चलिए हमारे साथ सबसे पहले हम चलते हैं खादरिया कॉलनी में कॉलनी क्या है एक पुरानी बस्ती है यहां के रहने वाले बाशिंदे आस परोस के गाउं से आकर यहां बसे हैं काम करते हैं प्यास बेचने, शेहर में आटो चलाने और अगरबती बनाने का ज्यादतर परिवार मुस्लिम सम्प्रदाई से हैं वैसे ज्यादतर क्या अमूनन सभी ही हैं यहां की आम सी चलती जिन्दगी में एक नई शुरुआत हुई गली के ही किसी घर से अलिफ बे बे ते की आवाजे सुनाई देने लगी कुछ पढ़ने खोदी आने लगे और कुछ ने पूछा भई क्या फाइदा होगा फाइदा क्या होगा इसके जवाब भी खोदी मिलने लगे विटामिन क्या होता है बच्चों को टीका क्यों लगाया जाता है इन सवालों के जवाब अब यहां के नवसाक्षर ज्यादा बहतर बता सकते हैं एक साल के अंदर सभी टीके लगवाईए अपने लाडले की जिंदगी में फूस बनवाईए देखा पढ़ने लिखने का फाइदा गलियों में अवारा घूंते बच्चों को भी एक नया खेल मिलके आ है खेलो भी और साथ-साथ पढ़ने का महौल भी बनाओ पहले माबाब भी अनपढ़ थे और बच्चे अंगुठा टेक पर आज तस्फीर कुछ और ही है बच्चे पढ़ा रहे हैं अपने अब्बा अमी को आएए अलिव पे-पे का फाइदा इनसे ही सुने इनकी ही जुबान में और महले की ट्रेन प्रशिक्षत छोटी बाई अपसर जोजती के संटर को जाना शुरू करें उर्दू में सैन करना आ गया फिर बसेश के लमरा मालूमात हो गए फिर दाया की ट्रेनिंग में गए वो पूरे तजरुबे मालूमात हो गए उसमें भी फाइदा हुआ हमारे को यह तो थी अक्षरों से आई परिवर्तन की इस खादरिया कॉलिंग की कहानी अब चलिए हाइदराबाद के ही दूसरे इलाके लाल दर्वाजा से आगे परवती नगर में यह स्लाम को बोलते हैं परवती नगर यह हाइदराबाद सिटी में इधर 150 फैमिलिस है यह पूरा बेड़ा बुड़ का जंगम है इन लोग हारिजन में आते हैं सुभा के समय अगर आप आएं तो सिर पर बरतनों का धेर लेकर जाती महिलाएं आपको दिखाई देंगी पूचने पर पता चलेगा कि पुराने कपड़ों के बदले यह बरतन देने का काम करती है यह काम कैसे शुरू किया बरतनों का पैसा कहां से आया यह सवाल पूचने पर जवाब मिलेगा शाम को पारवतिन अगर आईए खुदी मालूम चल जाएगा सच मुच में शाम को वहां जाने पर खुदी जवाब मिल गया जब इन महिलाओं का छोटा सा बचट बैंक देखा रोज के एक रुपय के हिसाब से महीने का तीस रुपया जमा ऐसा करीब पच्चिस महिलाए कर रही है इस चोटी चोटी बचट से ही आगे चल कर लोन लिया और शुरू किया अपना ये बर्तनों और कपड़ों का रोजगार पर ये अकल आई कहां से और कहां से मालूमाद चला और अब ये हिसाब किताब पच्चित में पैसे बैंक में जमा कर रहे है साथ जिने बैंक में मैने तको एक मैने तको तीस रुपई ये पढ़ने वाली मैलाएं पहले यह तो घर पर ही रहती या फिर लोगों के घरों में बरतंद होने का काम करती फिर पढ़ने के साथ साथ इनकी छोटी सी सिंटी हुई दुनिया भैलने वा खुलने लगी पूरे जोश के साथ चलती इन साक्षता कक्षाओं को देखने का अपना एक अलग ही आनंद है इन कक्षाओं में आने पढ़ने का असर देखिये जरा इन नहिलाओं पर इनकी दुनिया के बढ़ते हुए दाइरे और विक्सित होती सोच को देख खुदी लगने लगता है कि पढ़ना लिखना है कितने लाप्त की बात आप तो इन उत्सा भरे गीतों में ही खो गए जबकि हमें अभी घूमना है मिर्शी गंज के इलाके में भी मिर्शी गंज भी पुराने हाइदराबाद की एक बस्ती है यहां की नफसाक्षर बुतुल से मिलिये सर पर बाप का साया नहीं है और कमाने वाले के हाथों में बुतुल के नन्ने हाथ भी है पढ़ने से पहले बुतुल के और उसके परिवार के पास काम ज्यादा था और मुनाफा कम इसी बस्ती में नसरीन भी रहती है वो और उसकी बेहने रोज आज से दस खंटे काम करती है रोज ही रात होते होते हाथ दर्द करने लगते हैं और कमाई सिर्फ पास से छे रुपए रोज क्या काम ऐसा ही चलता रहेगा या कभी कुछ बदलेगा भी ये सवाल यहां के रहने वाले कितने ही बड़ों और बुतल और नसरीन जैसी बच्चियों के सामने आता था और जवाब में कुछ भी नहीं सिर्फ अंधीरा ही फिर आए इनकी रोज की आमसी सिंदगी में साक्षर्टा पढ़ने लिखने की बातें और बस तम ही से बदलाओ के दिन आने लगे या मुमबतिका कारखाना या ऐसा लगाने से और भी बहुत सारे बचे काम सीख सकते और उसको ज्यादा मुनाफ़ा उठा सकते पहले पहल तो आने का संकोच और पहले आयकॉन इन बातों को दूर करने यहां की प्रेरख सफिया खर-खर गई आज यहां दिन में लगती कक्षाओं में पढ़ती बहुत सी मैलाओं की तो बच्पन की ख्वाईश पूरी हो रही है अपने काम के समय में से रोज दो घंटे का समय निकाल सीधे आने लगे अक्षत जोती की कक्षाओं में पार्ट एक, दो, तीन और ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते यह कहां आप होचे हैं यह जानना चाहेंगे मैं खुद पढ़कर ऐसा काम करूंगे जिससे अपने खौन की बलाई भी हो और मेरा नाम भी हो आप तमाम लोगों के लिए मेरा ये पैगाम है, हम होंगे कामियाँ मैं पहले घर में हैती थी, लेकिन मेरा दूल चाहा कि मैं अपनी तालिम दूसरों को दो सोशल वर्फा के जैसा मैं घरलवालों से लर्द आगा कर तालिम देने बाहर निकली अब दूसरों से ने पूछना पड़ता, अब हमारी खुदी से हम ला ले सकते हैं बाजी कन पड़े जब से अब आप बताईए इन इलाकों में रहने वाले पढ़ने वाले नफसाक्षरों से मिलकर उनकी बाते सुनकर तो आप मानते हैं ना नवाबों के शहर हाइदराबाद के इतियास में एक नया सुनहरा पन्ना जुड़ रहा है और इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जब ये ननने हाथ लिख रहे हैं मेरा भारत महान हम होंगे काम्याब तो आप कैसे देखते हैं कैसे कालिकरम चलागते हैं क्योंके शेयरों में तो ज्यादा करके पड़े लिखे लोग होते हैं जो अनपड होते हैं वो ये भी ने करते हैं कि हम अनपड हैं सब पड़े लिखे बताते हैं तो आप कैसे उनको पढ़ाते हैं मतलब भी आंचे ला रहे हो तो पाबता है देखिए शिला बहन ये बात तो सच है कि शेहरी इलाकों में समस्याएं बहुत ज़्यादे गंभीर हैं और उसकी ये वज़े है कि एक तो जैसे आपने कहा कि लोग अपने आपको हमेशा साक्षर ही बताते हैं दूसरी बात ये है कि एक दूसरे पारसपरिक जो संबंध है वो बहुत कम है एक दूसरे को मदद करने के लिए लोग आगे नहीं बढ़ते तो इस माहौल में वालन्टियरों को ढूनना वालन्टियरों को प्रेरित करना वालन्टियरों से क्लासे चलाना और जिन शेत्रों में हम इस कारेकरम को चला रहे हैं उसको देर तक चलाना उसको हमेशा जो हमारे लर्नर हैं जो पढ़ रहे हैं उनको प्रेड़ित करके रखना ये सारी समस्याएं शहरी इलाकों में बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती और हमने ये भी देखा है कि बॉंबे जैसे अगर आप शहर ले, मदरास जैसे शहर ले, हजरबाद जैसे ले तो इन बड़े बड़े शहरों में हमारी जो गती है, वो जरूर धीमी है अन्य गाओं इलाकों के मुकाबले में तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अगले दो तीन सालों में शहरे इलाकों के तरफ हमें ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा और इसी सिलिए में मैं आपसे कहना ये भी चाहूँगा कि निकट भविश्यत में हमारे दिसंबर इस महीने के अंत में एक खास प्रोग्राम हम बंबई में कर रहे हैं जहां शहरी इलाकों से जो विशेशग्य हैं वालंटियर हैं स्वैम से भी संगस्थाएं हैं सबों को लेकर एक शिविर हम वहां कर रहे हैं और इस तरह हम ऐसे कुछ विचार वहां रखेंगे जिनको लेकर हम इस कारेक्रम को शहरी इलाकों में और बिकती से चला पाएंगे मुंबई माया नगरी इस माहा नगर में साक्षर्ता कारिक्रम सुनने में कुछ अजीब सा लगता है न यहां की भागती दोड़ती जिन्दगी में और सब कुछ है पर समय नहीं है ऐसे में साक्षर्टा की बात जी हाँ ऐसे में ही साक्षर्टा कक्षाइं चलाई गई और उनमें सफलता भी मिली मुंबई में हमारे युनिवर्सिटी के जो एडर्ट एंड कंटिनुइंग एजुकेशन दिपार्टमेंट है मुंबई जहाँ सब कुछ चलता है पैसे के अरद्गिर्धी और अधिकांश निरक्षर जो जो जोपर पट्टियों में रहते हैं उनका दिन तो गुजर जाता है पैसा कमाने में ही फिर ऐसे में समय कहां पढ़ने को ये सवाल था जो पहले उठता था कोई निश्चत समय नहीं पढ़ने के लिए तब ही तो एक खास तरह की मुहिम चलाई गई पढ़ाने के लिए पैकी एरिया में तिन चार चार समय पे ये लोगों को पढ़ा है तो उनको जादा सुविदा हो जाते हैं कि जिस बैज में वो आना चाहते हैं उस बैज में आए और पढ़े। अंदर द्रिश्य होता है कि एक कक्षा में सब के लिए दुआएं मांगी जाती हैं और साथी प्रात्मा भी पढ़ि जाती है। साहस नाम से दो साल में इन नफसाक्षरों में क्या कुछ बदलाव आए हैं इनको पढ़ाने वाली सकीना ज्यादा बेहतर बता सकती है जब हमारे क्लास में आते थे वो लोग किताब चुपा के लेके आते थे साडी में से चुपा के और बहुत शर्माते थे और मगर आज हमारे यहां वो लोग शर्माते नहीं है और जब बच्चे को उन लोग छोड़ने आते हैं हमारे केजी सेक्शन में तो उस टाइम बच्चे यहां नीचे पढ़ते हैं और उपर उन लोग क्लास रहता है उनको बहुत ही confidence आ गया है और बहुत अपना अत्मा विशास बढ़ गया है बात पढ़ने की और जीवन शेली हो सबसे बड़ा रुपईया वाली तो यहां साक्षरता की बात भी ऐसे ही शुरू की जानी चाहिए थी और ऐसे ही की भी गई पर लिखकर नव साक्षर बनवे अपने पैरों पर खड़े हो सके अपने निर्ने खुद ले सके पूरा साक्षरता कारिक्रम कुछ इसी तरह चलाया गया आज दो साल बात यहां चलाए गए साक्षर्ता कारिक्रम की उपलब्तियां खुदी सामने दिखाई देती हैं इनसे मिलिए ये हैं दीपाजी मिस्त्री आज दीपाजी की अगरबति उनके महले और आसपास के इलाके में खुब चलती है और आप है सर्ताज हसनैन खान पढ़ने लिखने से ये फायदा हुआ कि अपने बच्चे को भी पढ़ा लिखा सकते हैं थोड़ा बहुतर हो अच्छा खासा तीन तक पढ़ लिया पढ़ना लिखना हो गया और ये इसमें मुम्बत्ति भी बनाना सुखे सर्ताज की पूम्बत्ति इनके घर के साथ ही साथ और उनके घर को भी रोशन कर रही है दीपाजी मिस्त्री और सर्ताज आज साक्षर होने के बाद अपना रोजकार कर खोदी कमा रहे हैं पर दो साल पहले इनकी और दुर्गा देवे की हालत एक सी थी खेरवाणी और मनी पाड़ा या ऐसे ही किसी भी इलाके में जाकर नफसाक्षनों से मिलिये तो हर एक के पास पढ़ाई लिखाई के बाद आए सुकत परिवर्तन की शांधार बाते हैं पहले अपने को मालूम नहीं था पोलियो पिलाने से क्या होता है अभी बुक पढ़ने से मालूम पढ़ गया पोलियो पिलाने से लाब होता है इसके लिए अपना साथ मैने का बच्चा है उसको अभी पोलियो पिलाने को भी शूरू किया लगाने को भी शुरू करे। और अच्छे से देख भाल भी करने को और लक्षमी चेती वाला पढ़ने लिखने से न मा के चिठ्थी दिया और वापिस चिठ्थी आया खताया उसका अब सहाब और कितने किसे ही नफसाक्षरों के आपको बताएं सुभा से शाम हो जाएगी पर किसे खतना होंगे हर कोई है साक्षरता से जीवन में आए नए उजाले के साथ चलिए चलते चलते दो और नफसाक्षरों से आपको मिलाया जाए पहले मिलते हैं नारायन देवडिया से पाव भाजी का कली में ठेला लगाते हैं पहले किसी प्राइवेट मिल में काम करते थे मिल बंध हुई तो सड़क पर आ गए इसी बीच साक्षर्ता की कक्षाएं इलाके में शुरू हुई तो पढ़ना शुरू किया और आज नारायन साहब का पढ़ने लिखने के बाद आया आत्म विश्वास और इससे शुरू किया गया रोजगार खुदी करखगर सीखने की सफलता को कहता है और दूसरी है शांतमा आज नफसाक्षर शांतमा का शुरू किया जाड़ो गनाने का काम पूरे परिवार को रोजगार भी दिये है और आमधनी भी नारायन, शांतमा, बुर्गा देवी, जागेश्वरी, बिंदू, लक्ष्मी और ऐसे ही ना जाने कितने नफसाक्षर है इन बस्तियों में जिनके जीवन में साक्षरता के अक्षर, कखगः और अलिफ बेपे एक नया उजाला लेकर आए हैं अब तो मानते हैं ना कि साक्षरता को लेकर साक्षर होने के लिए दुआ में उठे हाथ अपने और तेश के विकास के लिए ही हैं अमको मन की शक्ति देना पड़ो लिखो भाई मेरी बेहना पड़ो लिखो जी पड़ो लिखो जी पड़ो लिखो जी पड़ो लिखो भाई मेरी बेहना पड़ो लिखो जी आ आ इए का खागगा पड़ो लिखो जी आ आ इए का खागगा पड़ो लिखो जी मेरी बेहना पड़ो लिखो जी आ इए का खागगा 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 पड़ो लिखो जी